हेलो नमस्कार साथियों, आपका स्वागत है Naveen gk gs। Patliputra university का जो है पीजी एडमिशन का जो है merit status आप सभी देख लिए होंगे और जो भी कैंडिडेट जो है, जो भी स्टूडेंट का merit status में नाम है तो क्या करना है आगे, और सभी कॉलेज के ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर के जो है देखें, ठीक है, और कॉलेज विजिट करें जिससे कि आपको पता चल सके जो ऑनलाइन है या ऑफलाइन। पिछले बार जो था सभी ऑनलाइन हो रहा था, और नहीं तो आप जो है कॉलेज के वेबसाइट पर विजिट करें और जो है वहाँ से ऑनलाइन करें। देखिए एक एग्जांपल समझ लीजिए जिससे कि आपको पता चल सके। और जिन कैंडिडेट का जो है नाम नहीं आया है वो क्या करेंगे, महत्वपूर्ण जानकारियाँ और भी वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा जिससे कि आपको पता चल सके स्पष्ट रूप से। ये देखिए जो फर्स्ट merit list में जिनका नाम आया था उनका जो है एडमिशन हुआ था, तो उनका जो क्या प्रोसेस रहा था, उनका जो है एक दिन बढ़ाया भी गया था, ठीक है। तो इस नोटिस के माध्यम से आप समझ लीजिए जिससे कि कुछ जानकारियाँ आपको मिल जाए, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर लिखा गया था एम ए एम एस सी का सत्यापन हेतु जमा कर सकते हैं छात्र छात्राएं जो है कागजात जमा करने के उपरांत जो है रसीद महाविद्यालय से प्राप्त करेंगे। यहाँ जो कहा गया था, यहाँ कहा गया था इक्कीस से तेईस प्रथम वर्ष यानी कि फर्स्ट सेमेस्टर के छात्र छात्राएं जिन्हें टीपीएस कॉलेज में यानी कि टीपीएस कॉलेज में या सभी कॉलेज का प्रोसेस सेम था, ठीक है, और उनका जो है ऑफिशियल वेबसाइट के माध्यम से ऑनलाइन नामांकन लिया लिया है, यानी कि जो है ऑनलाइन नामांकन सभी कैंडिडेट को जो है अप्लाई करना था और अप्लाई करके कॉलेज में जाना था, ठीक है। तो वैसे छात्र इतना और इतना तक जो है नामांकन संबंधित कागजात महाविद्यालय में यानी कि ऑनलाइन करना था, उसके बाद जो है महाविद्यालय में काउंटर नंबर एक पर जमा करना था। तो सभी छात्र का प्रोसेस सेम था, सभी कॉलेज का जो है ऑनलाइन अप्लाई करना था, ठीक है। और वो भी देख लीजिएगा कैसे आप अप्लाई करेंगे। और ये जो है आप यहाँ से देख लीजिए, ये जो ऑफ़र लेटर हो गया आपके पास जो प्रिंट आउट निकला होगा, और उसके बाद जो है एडमिशन पेमेंट डिटेल्स, उसके बाद U G C L C S L C जो भी है, ट्वेल्थ का मार्कशीट, यूजी मार्कशीट और जो है बीसी कैटेगरी यानी कि कैटेगरी का जो भी है, और आधार कार्ड, इतना डॉक्यूमेंट आप सभी को कॉलेज में जमा करना था। और एक और चीज़ देख लीजिए, सबसे पहले आना है आपको गूगल पे और उसके बाद जो है एक एग्जांपल समझ लेते हैं, टीपीएस कॉलेज सर्च करते हैं और उसके बाद जैसे आपका इस तरह से ओपन होगा, ठीक है। तो टीपीएस कॉलेज पर क्लिक करना है और उसके बाद आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे एडमिशन पोर्टल, एडमिशन पोर्टल पे आपको जा कर के क्लिक करना है, ठीक है। और आप यहाँ पर देखिए सभी जो है दिया गया है, click here for M A M S C, ठीक है, फर्स्ट ईयर जो भी स्टूडेंट है आपको यहाँ से जो है क्लिक करना था और क्लिक करके जो है download करना था, ठीक है। और जो भी नोटिस था वो भी देख लीजिए। तो देखिए आपको इस तरह से क्लिक करेंगे और उसके बाद जो ओपन होगा तो आपका जो है यहाँ पर प्रोसेस है, ठीक है। यहाँ पर यू आर एन नंबर लिखना होगा, उसके बाद जो है आपको यहाँ पर मोबाइल नंबर देना होगा, ठीक है। नहीं तो आप यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नंबर की सुविधा दी गई है और यहाँ पर मोबाइल नंबर, इस तरह से जो है आपका वेरीफाई करना होगा और उसके बाद जो है लॉगिन होना होगा और फिर से जो है जो भी डॉक्यूमेंट आपके पास है सभी अपलोड करना होगा, ठीक है। और नहीं है कोई डॉक्यूमेंट तो उसको जो है अंडरटेकिंग फॉर्म जो है डाउनलोड करके जो है अपलोड कर दीजिएगा, उसको फिल करके। और जो है एक और एग्जांपल देख लेते हैं कॉमर्स कॉलेज का, ठीक है, जिससे कि आप सभी को पता चल सके जो कैसे क्या करना है। कॉमर्स कॉलेज के जो है ऑफिशियल वेबसाइट पे आएंगे तो आप एडमिशन पोर्टल इस तरह से जो है आपका शो होगा, इस तरह से आप देख पा रहे होंगे। एडमिशन पोर्टल पर आप आएंगे तो इस तरह से देखेंगे, यहाँ पर पीजी लिखा गया, ठीक है, पीजी रेगुलर। और वोकेशनल वाले के लिए इसके नीचे आप आएंगे तो उसके बाद जो है वोकेशनल यहाँ पर देख सकते हैं, पीजी वोकेशनल कोर्स, ठीक है। तो आप सभी ये जो है फर्स्ट merit list का जो है लिंक है। अब सेकंड merit list का जो है जारी किया जाएगा तो आप जो है सभी स्टूडेंट जो है वहाँ से अप्लाई करेंगे, और नहीं तो जो है कॉलेज ज़रूर विजिट कीजिए, कॉलेज का प्रोसेस आपको कॉलेज से भी पता चल जाएगा अगर ऑनलाइन नहीं पता चलता है तो। तो अभी जो है यहाँ पर और जिन कैंडिडेट का नहीं है तो वो कैंडिडेट जो है यहाँ से अंडरटेकिंग फॉर्म जो है डाउनलोड कर लेंगे और डाउनलोड करने के बाद जो है जो भी होगा उस फॉर्म को फिलअप करके अपलोड कर देंगे अगर ऑनलाइन प्रोसेस रहा तो। और उसके बाद जो है कॉलेज विजिट करके जो है पता करेंगे। और जिन कैंडिडेट का जो है नाम नहीं आया, ठीक है, जिन कैंडिडेट का नाम नहीं आया वो क्या करेंगे, तो उनके लिए अभी कोई सूचना नहीं है। जब भी ऑफिशियल नोटिस जारी किया जाएगा तो कुछ भी सूचना मिलेगा तो उनको जो है सूचित कर दिया जाएगा, क्योंकि अभी कोई सूचना नहीं निकाला गया है, ठीक है। और ये जो है एडमिशन होने के बाद हो सकता है कुछ रिजल्ट, यानी कि एडमिशन हो जाने के बाद जो रिस्पॉन्स मिले और उसके बाद नोटिस हो सके जारी हो, या कोई भी उससे पहले भी हो सकता है कुछ जारी हो, तो आप लोग को जो है चैनल के माध्यम से सूचित कर दिया जाएगा। और जो भी कैंडिडेट का जो है नाम आ चुका है तो ऑलरेडी जो है वो एडमिशन लें, जैसे कि एक भी ईयर मिस नहीं हो, ठीक है। तो सभी स्टूडेंट जो है अपना एडमिशन ऑनलाइन पोर्टल के माध्यम से अगर होता है तो ऑनलाइन करेंगे, नहीं तो ऑफलाइन पता करें कॉलेज में, जिससे कि कैसे वहाँ का प्रोसेस है, ठीक है। तो आप सभी स्टूडेंट जो है ज़रूर विजिट कीजिए कॉलेज और पता कीजिए और एडमिशन लीजिए। और जो स्टूडेंट का नहीं हुआ है तो उनको बस यही करना होगा, वेट करना होगा, कोई भी नोटिस आएगा तो आपको जो है सूचित किया जाएगा। तो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much watching this video.